कि इस मंच के जरिए कोई भी पॉलिटिकल बात, कोई भी ऐसी बात जो बिना आधार के, बिना तथ्य के सामने आएगी तो हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे और इसीलिए हम उन्हें इस सेशन को बीच में रोक दिया है। और मैं मंच में कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए आमंत्रित करना चाहूंगा मुकेश सहनी जी को, जो कि प्रदेश सरकार में मंत्री हैं, पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन मंत्री के तौर पर ये अपनी भूमिका निभा रहे हैं। और विशेष तौर पर धन्यवाद मुकेश सहनी जी का कि उन्होंने आज के इस कार्यक्रम पर आना मंजूर किया और समय पर पधारे। अब उनसे बातचीत आत्मनिर्भर बिहार को लेकर, पश्चिमी चंपारण को लेकर। बहुत बहुत स्वागत मुकेश सहनी जी। <clears throat> पहला सवाल और सीधा सवाल मेरा यही, जो इससे पहले चर्चा में निकलकर सामने आया कि मत्स्य पालन में जो मंत्रालय की जिम्मेदारी आपके पास भी है, बहुत स्कोप है, बहुत संभावनाएं हैं, आप यहां के लोगों को कैसे सुनिश्चित करना चाहेंगे, कैसे भरोसा दिलाना चाहेंगे कि आपके विभाग के जरिए यहां के लोगों को आत्मनिर्भर बनाया जाएगा?
निश्चित तौर पे बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
जी।
और आपने पूरे बिहार में आत्मनिर्भर बिहार का कार्यक्रम लेके और ऐसे एरिया में आप पहुंच रहे हैं जिस एरिया में निश्चित तौर पे आ, लोगों के बीच में इस तरीके का कार्यक्रम नहीं होता। तो देखिए, माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार में पंद्रह सोलह साल से सरकार चल रही है और निश्चित तौर पे बहुत ही अच्छी तरीके से काम हो रहा है और उम्मीद करना चाहिए जितना अच्छा काम हो रहा है उससे और बेहतर हम लोगों को करने की आवश्यकता है। समय में हमेशा परिवर्तन होता है और इस क्षेत्र में खास करके मोतिहारी, बेतिया, वाल्मीकि नगर ये सब क्षेत्र में खास करके मत्स्य पालक का बहुत बड़ा संभावना है। हजारों हेक्टर हेक्टेयर में जलाशय है और इस एरिया पे मैं काफ़ी फोकस भी रखा हूँ और इसलिए आपने हमें कार्यक्रम में निमंत्रण दिया तो मैं भी उसी उम्मीद से मैं यहाँ पे इस मंच पे आया हूँ कि इस क्षेत्र में बहुत कुछ हमें करना है। नीली क्रांति माननीय प्रधानमंत्री जी का विजन है जो देश में एक खास करके मछली का बड़ा उत्पाद हो और उसमें बिहार निश्चित तौर पे आने वाले समय में बिहार में इतना मछली का उत्पाद होगा क्योंकि बिहार से हम लोग दूसरे स्टेट में, दूसरे राज्य में भेज सके, उस लेवल पे हम लोग काम करने के लिए जा रहे हैं और इस एरिया में बहुत कुछ करने की आवश्यकता है।
मैं वही आपसे जानना चाह रहा था, मत्स्य पालन में इतनी संभावना है, ना सिर्फ बिहार के लोगों की जो जरूरत है उसकी पूर्ति हो सकती है, बल्कि पश्चिम बंगाल या अगर हम नेपाल की उस तरफ बात करें, अपने पश्चिमी तरफ यहाँ नेपाल की बात करें, वहां पर भी इसको एक्सपोर्ट किया जा सकता है, बाकी लोगों की भी डिमांड को पूरा किया जा सकता है।
जी। जी जी।
तो इस पर कैसे काम कर रहा है आपका विभाग?
इसमें देखिए, पहले तो जिस तरीके से अभी जलाशय नीचे बिहार में जा रहा है, बहुत ऐसे नदी तालाब जो है सूखा धीरे धीरे हो रहा है, तो इसके लिए सरकार के तरफ से हम लोग ओढ़ाईकरण करने का, जीर्णोद्धार करने का कार्यक्रम अभी हम लोग कर रहे हैं। एक हेक्टर को अभी हम लोगों ने किया है और अभी कई हज़ार हेक्टर नए तालाब बनाने के लिए हम लोग सरकार के तरफ से 500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बजट हमें हमारे विभाग को इस साल में 20-21 के बजट में हमें मिला है। तो इसको देखते हुए कई हज़ार नए तालाब का निर्माण हम लोग करेंगे। और मछली मारने के लिए खास करके मछुआरा समाज जो मछली पालक भाई है या पशुपालक भाई है, उनको सरकार के तरफ से बेहतर सब्सिडी हम लोग देने का निर्णय लिया है। और इस एरिया में इस सेक्टर पे बहुत सारा काम हम लोग करेंगे। और सरकार इससे पहले भी अपने स्तर से जितना हो सकता था उतना हम लोग काम कर रहे थे, लेकिन आने वाले समय में तेज़ी से होगा, क्योंकि आपको भी पता है कि मैं खुद एक मछुआरा का बेटा हूँ, मल्लाह का बेटा हूँ, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि जिस जगह पे मैं पहुँचा हूँ, खास करके बिहार के मछुआरा भाई का ही भाई का ही योगदान है कि मैं इस जगह पे पहुँचा हूँ, उनके सहयोग से पहुँचा हूँ। तो क्योंकि मुझे विरासत में राजनीति मिला नहीं है, संघर्ष किया मैंने, उनके दिलों में मैंने जगह बनाया है और उनके सहयोग से मैं आज इस जगह पे पहुंचा हूं। तो मेरा हमेशा रहेगा कि बिहार के मत्स्य पालक भाई है, उसका बेहतर स्थिति हो, उनके घर में बेहतर व्यवस्था हो। तो आर्थिक तौर पे बहुत कमज़ोर है बिहार का मछुआरा समाज, इसी के लिए मैं उनके आरक्षण की भी लड़ाई लड़ते लड़ते और बिहार में एक आंदोलन के जरिए मैं इस मुकाम तक पहुंचा हूं। तो मेरा प्रयास रहेगा कि उनका आर्थिक स्थिति तो सरकार में हम है, बिहार सरकार में हमारी दीदी रेणु दीदी भी हैं यहाँ पे, हम लोग एक ही समुदाय से आते हैं, तो हमारा पहला फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगा कि सरकार में रहकर एक अच्छे पॉलिसी बना के और ख़ास करके बिहार के मछुआरा भाई को आत्मनिर्भर बनाए, ज़्यादा से ज़्यादा वो मछली पालन करे। अभी छः लाख है छः लाख मीट्रिक टन का उत्पाद हो रहा है, आने वाले समय में हम चाहेंगे कि पाँच साल में ये दस लाख मीट्रिक टन पे हम लोग पहुंच सके, उस तरीके से हम लोग काम करेंगे।
आपने अपने समाज की यहाँ पर बात की, मैं जानना चाहूंगा आरक्षण का आपने जिक्र किया, लगातार आप लड़ाई भी लड़ रहे हैं और आप नाराज होते हैं, उसको रूठने मनाने का सिलसिला भी शुरू होता है। क्या वजह है कि आप आरक्षण की मांग रख रहे हैं? आपको कैसे लगता है कि उससे इस समाज का हित होगा, इस समाज का फायदा होगा आज की तारीख में?
नहीं, देखिए, आरक्षण देश में जब भी मिला है तो इसी यही सोच से मिला है कि कुछ समाज, कुछ लोग बहुत पीछे है, तो सरकार का आरक्षण देने का नीति यही रहा कि उनको आगे लाया जा सकता है, सरकारी नौकरी में हो या कोई चीज़ में उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाए। जैसे अभी हम लोगों ने पशु एवं मत्स्य के लिए हम लोगों ने स्कीम निकाले, नब्बे परसेंट तक हम लोग अनुदान दे रहे हैं, खास करके एस सी, एस टी और अति पिछड़ा के लिए। तो इसी तरीके से सरकार में रहकर उनको लाभ देकर हम उसको आगे लाया जा सकता है। तो खास करके बिहार का मछुआरा समाज जो है ऑलरेडी बंगाल में और दिल्ली में एस सी में है, आरक्षण के दायरे में आ रहा है, लेकिन बिहार में नहीं आ पा रहा है। तो मेरा ये लड़ाई है कि जब देश एक है, संविधान एक है, हमारे समाज के लोगों को बंगाल में आरक्षण है तो बिहार में भी होना चाहिए, और उसी के लिए हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं। और वो आरक्षण जिस रोज समाज को मिलेगा तो निश्चित तौर पे प्रगति करेगा। इसके लिए स्पेशल अलग से योजना बनेंगे, अलग से बच्चे पढ़ने लिखने के लिए व्यवस्था होंगे, क्योंकि एजुकेशन रेट भी बहुत नीचे है खास करके इस समुदाय के बीच में। तो सरकार से यही मांग है कि इसको स्पेशल जगह मिले। आज जैसे मैं मंत्री बना हूँ तो निश्चित तौर पे इस समाज का जो अधिकार है वो उन तक पहुँचेगा। सरकार में आप नहीं रहते तो ये मान के चलिए कि जो योजना जिनके लिए बनता है उसमें कहीं ना कहीं आगे पीछे भी हो जाता है। अब मैं एहसास भी कर रहा हूँ, मैं मंत्री बनने के बाद मैं देख रहा हूँ मत्स्य खास करके मछुआरा भाई के लिए प्रधानमंत्री जी के तरफ से है कि आवास उनको मिलना चाहिए मछुआरा भाई को, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि 10-20% ऐसे हैं कि गैर मछुआरा को भी वो लाभ मिल जा रहा है। तो हमारा सरकार में रहने के बाद ये फ़ायदा तो ज़रूर होगा कि 100% उनका अधिकार उनके तक पहुँचे, जिनका जो अधिकार है, एससी है या एसटी है, जिस समाज का अधिकार है वहाँ तक वो पहुँचे और सही से पहुँचे। तो आने वाले समय में सरकार से हम लोग तो बिहार सरकार में हिस्सा है, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में बिहार हमारा चल रही है और उनके साथ रहकर बिहार में विकास तो होगा ही, साथ ही साथ हम आरक्षण की जो हमारा मूल लड़ाई है, जिसके दम पर मैं आज इस मंच पे पहुंचा हूं, इस जगह तक पहुंचा हूं, तो वो भी आने वाले समय में जारी रहेगा। और माननीय प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी जिस रोज़ खुश हो जाएंगे और उसको लगेंगे कि ये सही मांग है, तो मुझे लगता है कि वो उस रोज़ वो भी पूरा होंगे।
तो क्या इस मांग को पूरी करने के लिए ही फिर ये नाराज बीच बीच में आप हो जाते हैं?
और निश्चित तौर पे कभी-कभी बीच में इस तरीके का आ, सामने नज़र आता है तो हमें भी थोड़ा सा ये लगता है कि इसके ऊपर हम तो अपना काम तो फ़र्ज पूरा करें, मांगना हमारा काम है, देना माननीय प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी का काम है, तो वो देंगे। और जब तक हम नाराज़ नहीं होंगे, जब आप देखेंगे कि अपने बच्चे आ, उनकी माँ भी उनको दूध नहीं पिलाते जब तक वो रोते नहीं हैं। तो मेरा काम है मांग करना, अब माननीय प्रधानमंत्री जी का, गृह मंत्री जी का काम है देना। और अभी हाल फिलहाल में गृह मंत्री जी से भी मैं मिला डेढ़ महीना पहले, तो उस समय भी, भी उन्होंने संतोषजनक बात उन्होंने रखा कि बंगाल चुनाव के बाद इस पर हम करेंगे, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि राज्यसभा से वो बिल को वापस कर दिया गया। तो ये सारे चीज़ें हैं, तो उसको हम लोग आने वाले समय में आ, काम करेंगे। और हमारा पार्टी का, हमारा खुद का मुख्य लक्ष्य है कि निषाद समाज को आरक्षण मिले। उसके साथ साथ अभी हमें जवाबदेही मिला है, मत्स्य एवं पशुपालन मंत्रालय हमारे जिम्मे है। बिहार के 12 करोड़ जनता के लिए मैं अभी काम कर रहा हूँ, हर जाति धर्म के लिए मैं काम कर रहा हूँ। और ख़ास करके मेरे जो विभाग है उसमें युवा को बहुत कुछ हम लोग कर सकते हैं, जो खास करके पशुपालक या मत्स्य पालक में उनको हम लोग ला रहे हैं और बहुत अच्छी तरीके से उनको हम लोग सब्सिडी दे रहे हैं और उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं बिहार से बाहर जाकर।
मैं उसी पे थोड़ा डिटेल में आपसे, बिल्कुल मैं उसी में डिटेल में जाना चाह रहा था।
जी
छह महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है।
नहीं, चार महीना हुआ।
पशु, हाँ ठीक है, चार, करीब करीब चार महीने का वक्त हो गया है।
हाँ हाँ जी।
आ, इन चार महीनों में पशुपालन विभाग के जरिए अगर मैं देखूं, क्योंकि कृषि पर आधारित हमारी अर्थव्यवस्था बिहार की है, पशुपालन उसी का हिस्सा है और बहुत ज्यादा संभावनाएं पशुपालन में भी हैं, तो आपने बताया कि प्रशिक्षण दे रहे हैं, क्या कुछ आपको लग रहा है कि इन संभावनाओं को टटोलने की जरूरत है, कोशिश है, और आपका विभाग क्या कुछ आगे करने जा रहा है?
जी। जी।
देखिए, अभी मैं राजनीति में मैं संघर्ष करते करते यहाँ तक पहुँचा हूँ और अभी मैं चार महीने में मैं जिस तरीके से विधानसभा को अटेंड करते हुए, विभाग को देखते हुए, संगठन पार्टी को देखते हुए मैं जो जो अंदाज़ा मिला है उसके अनुकूल मैं हंड्रेड परसेंट मैं काम कर रहा हूँ। तीन सौ पैंसठ दिन मैं लगातार लगा हूँ काम में। और ये सवाल जो है ना, आने वाले कुछ साल में आपको बोलना नहीं पड़ेगा। बिहार में खास करके पशु और मत्स्य, ये दो मेरे पास जिम्मेदारी है और मैं जिस रोज ये जवाबदेही अगर पूरा नहीं कर पाऊंगा उस रोज मुझे एक मिनट भी मैं वो कुर्सी पर नहीं बैठूंगा। मैं निश्चित तौर पे जो मेरा लक्ष्य है वो मैं पूरा करूंगा और इस सेक्टर में बहुत काम मैं कर रहा हूं। और आने वाले समय में अभी हमारे बिहार में दूध जो उत्पाद हो रहा है वो 20 से 22 लाख लीटर दूध पर डे हमारा उत्पाद हो रहा है। हमारा लक्ष्य है, अभी हमने 55 लाख लीटर दूध का संग्रह के लिए हम लोगों का प्लांट लग चुक लग रहा है। आने वाले तीन चार साल में वो प्लांट लग, लग के रेडी हो जाएगा और हमारा टारगेट होगा कि आने वाले समय में दो साल के अंदर में ये बीस से 22 लाख लीटर दूध को हम 40 लाख लीटर दूध पर डे हम लोग उत्पाद करा सके। आज गुजरात में डेढ़ करोड़ लीटर पर डे दूध उत्पाद हो रहा है। तो हम लोग इस सेक्टर को आगे बढ़ाएंगे। अभी हमारे पास स्कीम भी हम लोग चला रहे हैं, दो पशु और चार पशु हम गरीब किसान को, जो गरीब है खास करके एस सी एस टी अति पिछड़ा, ऐसे वर्ग को नब्बे परसेंट अनुदान पे उनको हम लोग मुहैया करा रहे हैं। सामान्य वर्ग के लिए भी हम पचास परसेंट अनुदान पे हम लोग मुहैया करा रहे हैं और इसको बड़े पैमाने पे हम लोग गांव-गांव तक हम लोग उसको लेके जाएंगे। युवा को हम लोग लाएंगे, उसमें भी बहुत हद तक हम उसको सब्सिडी दे रहे हैं। सौ पचास बफेलो को, काऊ को वो पालेंगे, उसके लिए हम लोग तीस परसेंट तक अनुदान उनको देंगे। एक इंडस्ट्री टाइप का वो होगा जो हमारे राज्य से दूसरे राज्य में जाके मजदूरी करने का काम नहीं हो, उसको अपने राज्य में भी काम मिल जाएगा। और इस दूध डेयरी सेक्टर में हम बहुत बड़ा क्रांति आने वाले समय में लाएंगे। उसी तरीके से मत्स्य में भी अभी भी हमारा बिहार में जितना हमें खपत है उसके आसपास में उससे कम ही हमारा मछली का उत्पाद हो रहा है। तो लेकिन हमारे पास संभावना ऐसा है कि जितना हम लोग उत्पाद अभी कर पा रहे हैं उससे डबल हम लोग बहुत जल्दी कर सकते हैं। उसके लिए थोड़ा सा प्लानिंग की आवश्यकता है, पॉलिसी बनाने की आवश्यकता है।
जी।
बहुत ऐसे नदी तालाब है जो भर चुका है, अतिक्रमण हो चुका है, वहाँ पे कुछ लोगों का कब्जा भी है, मैं मानता हूँ, स्वीकार करता हूँ। आज हमारे पास तीस हज़ार कुछ तालाब हमारे पास है, लेकिन उसमें हम मछली पालन, सफल पालन जो है बीस हज़ार के आसपास कर रहे हैं, दस हज़ार तालाब ऐसे डेड पड़ा हुआ है। तो वो सब चीज़ पे हम लोग आने वाले समय में काम करेंगे ताकि बिहार आत्मनिर्भर हो, बिहार के लोगों को बिहार में रोजगार मिले, उस सेक्टर में काम करेंगे।
आप उत्तरी बिहार से ताल्लुक रखते हैं, आपने अपने समाज की भी यहां पर बात की। चूंकि अब आप बिहार सरकार के मंत्री हैं और दो विभागों की जिम्मेदारी आपके पास है, चंपारण की इस धरती के अंदर क्या संभावनाएं हैं? यहां के लोग बिहार सरकार की तरफ, बिहार सरकार के मंत्रियों की तरफ, उनकी जिम्मेदारियों की तरफ बड़ी आस भरी निगाहों से देख रहे हैं। चंपारण के लिए
निश्चित तौर पे मेरा जवाबदेही पूरा बिहार का है और मैं एनडीए गठबंधन का एक हिस्सा हूँ, तो सिर्फ मेरे पास पशु एवं मत्स्य संसाधन है बिहार। हम मानते हैं कि हमारी जवाबदेही पूरे सरकार का है। हर सेक्टर में हमसे जितना हो सकता उतना हम हर सेक्टर में काम करेंगे और सर, सरकार से उम्मीद रखना चाहिए कल से बेहतर आज बिहार चल रहा है और आज से बेहतर आने वाले समय में बिहार हम लोग चलाएंगे। और अभी आपने देखा कि थोड़ा सा वाद विवाद भी हुआ, तो निश्चित तौर पे हम स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को मैं बहुत राजनीति में बहुत रुचि पहले नहीं रखता था, 2014 के बाद मैं रुचि रखना चालू किया और जब जितना भी मैं उनके बारे में सुना तो एक पत्रकार ने उनसे सवाल किया कि आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं उसके बाद भी आपको उंगली दिखा रहे हैं विपक्ष, तो उनका एक ही कहना था कि ये हमारे विपक्ष नहीं है, हमारी तीसरी आंख है, जो चीज़ मैं नहीं देख पाता वो मुझे दिखा रहे हैं और मैं निश्चित तौर पर देखने के बाद वो काम करूंगा। तो आज की तारीख में देश में राज्य में विपक्ष भी बहुत ज़्यादा अच्छे भूमिका में निभाना चाहिए और वो आपको जो निश्चित तौर पे वो अगर कोई चीज़ अगर आपसे नहीं दिख पाता है, अगर उस चीज़ को नहीं देख पाते तो वो अगर आपको दिखाता है तो हम सब का फर्ज बनता उसको सुनना और उसको काम करना।
बिल्कुल जाहिर तौर पर बिल्कुल ये बड़प्पन है, आपने इस बात का जिक्र किया और मैं उल्लेख करना चाहूंगा कि माननीय मुख्यमंत्री भी थ्री सी से कभी भी समझौता ना करने की बात करते हैं, चाहे क्राइम हो, करप्शन हो या फिर कम्युनलिज्म हो। तो जो भ्रष्टाचार को लेकर जो लोगों में कहीं ना कहीं धारणा है, परसेप्शन है कि इस पर पूरी तरह से नकेल कसी जानी चाहिए, इसको लेकर आप अपने विभाग, क्योंकि अपने विभाग को कैसे तैयार कर रहे हैं?
निश्चित तौर पे देखिए, पांचों उंगली बराबर नहीं है। जब आप अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आप काम कर रहे हैं तो आपके आसपास में बहुत अलग-अलग लोग भी मिलेंगे, कुछ गलत भी करने वाले लोग मिलेंगे। जरूरी है कि आपको उसको सही तरीके से देखना और सही समय पे सही डिसीजन लेना। और पूरे बिहार में son of mallah को जानते ही हैं कि सही टाइम पे सही डिसीजन लेने के लिए। तो आसपास में जो भी जब भी इस तरीके से कहीं पे भी घटना कहीं पे दिख रहा है तो उसको हम लोग संज्ञान में लेते हैं और उसको आ, आने वाले समय में किस तरीके से उसको हैंडल करना चाहिए, विभाग का काम है, विभाग को विभाग तरीके से हैंडल किया जाता है। तो उस पर हम लोग खास करके करप्शन पे बिल्कुल ही नहीं, हम लोग का पूरा मानना है कि सही रास्ते पे चल के मंजिल प्राप्त किया जा सकता है। आज मैं नौ सौ रुपया महीने पे नौकरी करके और सही रास्ते पर चलकर मैं आज इस मुकाम तक मैं पहुंच गया। तो लोगों को भी सही रास्ते पे चल के थोड़ा कठिनाई होगा, थोड़ा परेशानी होगा, लेकिन मंजिल आपको मिलेगा और सुकून से मिलेगा, कोई भय और कोई कहीं पर कोई चिंता नहीं होगा। तो उसी रास्ते पे हम खुद चल के यहाँ तक पहुँचे और अभी जो जितने भी हमारे दर्शक और जितने भी यहाँ पे साथी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको भी इसी रास्ते पे सबको चलना चाहिए। और अगल बगल में भी थोड़ा बहुत अगर कहीं गलती हो रहा है तो हम सब का प्रयास है, बिहार के बारह करोड़ जनता का प्रयास है कि बिहार बेहतर चले। और अगल बगल में अगर कहीं पे गलत हो रहा है तो उसको भी आप लोग संज्ञान लीजिए। पुलिस है, कानून है, सारे चीज़ है, वहाँ पे आप जाइए, देखिए वो काम होगा, नहीं होगा तो हमारे पास आ जाइए, छः नंबर पोलो रोड पे आइए, वहाँ पे हमारे बंगले पे आइए, हमसे मिलिए और निश्चित तौर पे हम वो काम करेंगे।
जाहिर तौर पर बहुत बहुत धन्यवाद मुकेश सहनी जी, आपकी इसी बात के साथ मैं इस सेशन का समापन करना चाहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा और आपसे आग्रह करूंगा कि अपना स्थान आप ग्रहण कीजिए प्लीज।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको, चल धन्यवाद।
तो जाहिर तौर पर ये एक नई सोच के मंत्री मुकेश सहनी।